दोस्तों, इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं Loadicator के बारे में। तो Function 2 जो कि कार्गो हैंडलिंग का जब ओरल के टाइम पे सर्वेयर है वो हमसे पूछे थे कि बताओ कि Loadicator का टेस्ट कैसे किया जाता है। तो बेसिकली उस समय मेरे को आइडिया कुछ भी नहीं था कि Loadicator का कैसे टेस्ट करते हैं। तो अब इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं कि Loadicator होता क्या है और उसका हम लोग मंथली टेस्ट कैसे करते हैं। तो सबसे पहली बात करते हैं हम लोग कि Loadicator को हम लोग loading computer के नाम से जानते हैं। और जो Loadicator का जो सर्टिफिकेट्स होता है उस पर Loadicator नहीं लिखा रहता, उस पर लिखता है loading computer certificates. सो अगर जिसने भी Loadicator मतलब loading computer का जो सर्टिफिकेट्स देखा होगा, जो कि क्लास इशू करती है, जो भी क्लासिफिकेशन सोसाइटी होता है, तो उस loading computer सर्टिफिकेट्स पे ये जैसे ये जो भी एक वेसल था उसका रेफरेंस लिया हूँ, तो उस पर ये छः कंडीशन दिए रहते हैं। और ये छः कंडीशन क्या है, वो Loadicator के टेस्ट कंडीशन है। जैसे अगर नंबर वन की बात करते हैं तो बोलता है number one light ship condition. Second बात करते हैं number six normal ballast condition arrival. Number six का बात करो तो number two star number twenty five है caustic soda loaded condition departure, जहाँ पे स्पेसिफिक ग्रेविटी है वन पॉइंट फाइव फाइव। तो ऐसे करके डिफरेंट कंडीशन दिए हुआ रहता है और वो कंडीशन जो है उनका टेस्टिंग के लिए हम लोग यूज़ कर सकते हैं। इन्हीं छः कंडीशन में से किसी एक कंडीशन पे हम लोगों को Loadicator को टेस्ट करना होता है। तो इसके लिए क्या करेंगे, या तो हम loading computer सर्टिफिकेट से ये कंडीशन देख लेंगे, और नहीं तो फिर ये जो लो, आ, Loadicator का जो टेस्ट कंडीशन फाइल होता है, या बोले तो Loadicator का जो मैनुअल फाइल होता है Loadicator का, उसमें अगर हम लोग जैसे ही पेज पलटना शुरू करते हैं तो हमें दिख जाता है कि ये जो छः कंडीशन है उन सारे कंडीशन का डाटा दिया हुआ रहता है। अब हमें क्या करना रहता है कि जहाँ पे भी टेस्ट कंडीशन दिया है उसमें से किसी एक को हम लोग ले लेते हैं। जैसे कि नंबर वन मैंने एग्जांपल के लिए लिया है नंबर वन लाइट शिप कंडीशन का। तो number one light ship condition में जो लाइट शिप करने का मतलब क्या हुआ, weight of an empty ship. तब कार्गो ऑयल टैंक का भी जितना वो है, कार्गो ऑयल टैंक में भी क्वांटिटी जीरो रखेंगे, बलास्ट टैंक भी जीरो रखेंगे, फ्यूल ऑयल भी जीरो रखेंगे और डीजल ऑयल भी जीरो रखेंगे। हर एक चीज़ का वैल्यू क्या होगा लाइट शिप कंडीशन में, जीरो होगा। तो हम लोग क्या करते हैं कि ये हमें एज्यूम नहीं करना है, हम लोगों को ऐसे नॉर्मल पता है, बट अगर वहाँ पे लाइट शिप कंडीशन में जो भी वैल्यू, जो भी डाटा दिया है हर एक टैंक के लिए, हर एक बलास्ट टैंक के लिए, हर एक फ्यूल टैंक के लिए, डीजल ऑयल टैंक के लिए, फ्रेश वाटर टैंक के लिए, या मशीनरी स्पेसेस में कुछ भी अगर एंट्री डाटा दिया है, तो वो सारे डाटा को क्या करते हैं, बस हमें इंटर करना होता है Loadicator में। अब सारा जैसे ही डाटा इंटर कर देते हैं तो उसका उस फाइनल रिजल्ट आता है। और जो Loadicator मैनुअल में जो टेस्ट कंडीशन है उसकी उसके फाइनल में जो भी उसका displacement, dead weight, M C T C, L C G, L B P जो भी है उसको हम लोग कंपेयर करते हैं Loadicator के डाटा से जो भी दोनों को कंपेयर करते हैं। जैसे कि वैल्यू जो है हमेशा सेम ही आएगा, तो अगर वैल्यू सेम आ गया तो फिर क्या करते हैं कि loadicator का जो टेस्ट किया हमने उसका बस एक प्रिंट आउट निकाल लेते हैं, उस पर जो चीफ ऑफिसर है उनका साइन होता है और फिर वो स्टाम्प कर देते हैं, और उसको हमें क्या करना होता है, एक loadicator फाइल में अटैच करके रख देना होता है। ये जो loadicator है एनुअल सर्वे होता है इसका, मतलब ईयरली जब भी इंस्पेक्शन होगा तो हमें जो भी सर्वेयर आते हैं उनको ये loadicator का जितना भी हमने मंथली टेस्ट किया ये सब हमें उनको दिखाना पड़ता है। प्लस में वो भी वेरीफाई करते हैं सर्वे के टाइम पे, वो बोलेंगे कि कोई एक टेस्ट करके दिखाओ, तो किसी एक कंडीशन पे हम लोग क्या करेंगे कि loadicator को सेम प्रोसीजर से टेस्ट करेंगे, वो बस डाटा को मैच करेंगे। अगर उनको लगा कि हाँ loadicator का डाटा और जो टेस्ट कंडीशन का जो नॉर्मल डाटा आना चाहिए दोनों सेम है, तो हम लोग का loadicator का जो loadicator है अच्छे से काम कर रहा है। तो यार ये ना loadicator कैसे टेस्ट करते हैं ये मालूम होना चाहिए हम लोगों को ओरल अटेंड करने से पहले, क्योंकि वो पूछ ही लेते हैं यार।